मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने कहा, चुनाव से जुड़े सही जानकारी के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इस्तेमाल की तैयारी, मिलेगी सटीक जानकारी। राज्य में लोकसभा चुनाव को लेकर ईडी गठबंधन कभी भी कर सकता है अपने प्रत्याशियों का ऐलान। कांग्रेस नेता दिल्ली हुआ रवाना, झारखंड मुक्ति मोर्चा में भी प्रत्याशियों के नामों पर मंथन। हजारीबाग पुलिस को अपराधियों के खिलाफ बड़ी सफलता, जेजेएमपी का पूर्व सब जोनल कमांडर समेत पाँच अपराधी हथियार के साथ गिरफ्तार। और राज्य में धीरे धीरे बढ़ने लगा पारा, दिन में अभी से ही परेशान करने लगी गर्मी। 30 और 31 मार्च को एक बार फिर बदलेगा मौसम का मिजाज, बारिश की संभावना। नमस्कार, खबरें झारखंड में आपका स्वागत है। खबरों के साथ मैं हूँ सरोज झा और अब खबरें विस्तार से। 19 अप्रैल को होने वाले पहले चरण के लोकसभा चुनाव के लिए 102 में से अंठानवे सीटों के लिए आज नामांकन पत्र दाखिल करने का काम खत्म हो गया। आज आखिरी दिन नागपुर से भाजपा प्रत्याशी और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने अपना नाम दाखिल किया। लोकसभा के दूसरे चरण के चुनाव के लिए अधिसूचना कल जारी होगी। दूसरे चरण में 12 राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश की नवासी लोकसभा सीटों के लिए चुनाव होगा। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी झारखंड कार्यालय ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई का प्रयोग चुनावों के संचालन के लिए शुरू कर दिया है। राज्य के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने बताया कि इसके लिए निर्वाचन आयोग ने एक मैनेजमेंट सिस्टम विकसित किया है। इसमें जैप जीपीटी 3.5 का उपयोग किया गया है। उन्होंने बताया कि चुनाव से संबंधित कोई भी जानकारी निर्वाचन आयोग के अधिकारी और कर्मचारी बोलकर या लिखकर दे सकते हैं। श्री कुमार ने बताया कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के उपयोग से लोगों को सटीक और तेज गति से जानकारी मिल सकेगी।
वो इंटरनेट से काम बात नहीं मतलब इंटरेक्ट नहीं करते हुए अपने ओन डेटाबेस के माध्यम से उसमें कितना डिटेल दिया उसी के आधार पर वो जवाब देती है। इसमें कितना भी डिप्टी इलेक्शन ऑफिसर है, डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर है, E R O, E R O, supervisor है, उनका यूज क्या सकते हैं। बेसिकली अभी किसी मैनुअल का रेफर करने के लिए आवश्यक नहीं पड़ेगी, प्रथम वहां पर पूछेंगे वो कहाँ पर ये डिटेल है, उसका साथ में आंसर देते हुए कौन सा मटेरियल का रेफर करना है, कौन सा इंस्ट्रक्शन का रेफर करना है, कौन सा पेज का रेफर करना है, उतना तक वो जवाब दे देगी। इसमें वो सीधे वोटर के लिए यूज में नहीं रहेगी, फिर भी इलेक्शन करने के लिए इलेक्शन मशीनरी है उसका एक यूनिफाइड लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम मिल गया, उसी सिस्टम में सब होगी। इसलिए एक एरर फ्री इलेक्शन करने के लिए ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम यूज करेगी, वो अब इनडायरेक्टली वोटर का भी मदद करेगी।
लोकसभा चुनाव के मद्देनजर सभी पुलिस पदाधिकारियों और कर्मियों की छुट्टी पर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी फैसला लेंगे। चुनाव समाप्ति तक आकस्मिक अवकाश और मुख्यालय छोड़ने की स्वीकृति निर्वाचन पदाधिकारी देंगे। डीजीपी के आदेश पर आईजी अभियान ने इससे संबंधित आदेश जारी कर दिया है। इसको लेकर विभिन्न जिलों के एसएसपी, एसपी और अन्य विंग के एसपी तथा समादेष्टा को पत्र भेजकर अवगत करा दिया गया है। आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर आज जमशेदपुर प्रखंड कार्यालय में उपायुक्त अनन्य मित्तल एवं वरीय पुलिस अधीक्षक किशोर कौशल के नेतृत्व में महत्वपूर्ण बैठक की गई। बैठक के दौरान अधिकारियों को कई तरह की जानकारी के साथ आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए। लोकसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर जमशेदपुर के उपायुक्त अनन्य मित्तल और वरीय पुलिस अधीक्षक किशोर कौशल ने बैठक की। इस दौरान उपायुक्त ने बताया कि शांतिपूर्ण और शत प्रतिशत मतदान को लेकर काम किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि दिव्यांगों और बुजुर्गों के लिए भी विशेष इंतजाम किए जा रहे हैं।
इस एनालिसिस के साथ साथ हम लोगों ने ये भी एनालिसिस किया कि कितने बुर्का क्लैड हमारे बूथ रहेंगे और साथ ही साथ जो भी हमारे दिव्यांग भाई बहनों को और 85 प्लस को सुविधाएँ दी जानी है ताकि एक कंप्लीट सभी 100 परसेंट हम लोग पोलिंग वोटिंग की तरफ बढ़ सकें। इस तरीके के हमने प्रयासों को देखा और स्वीप की एक्टिविटीज़ जहाँ जहाँ करनी है उसके भी दिशा निर्देश दिए।
वहीं पूर्वी सिंहभूम जिले के वरीय पुलिस अधीक्षक किशोर कौशल ने कहा कि जमशेदपुर से सटे बंगाल और उड़ीसा सीमा पर अंतर्राज्यीय कुल 12 चेकनाका बनाए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि सभी चेकनाकों पर विशेष निगरानी रखी जा रही है।
बनाई गई है, उसका पूरा एक विश्लेषण किया गया है और उसके अनुरूप फोर्स डिप्लॉयमेंट प्लान तैयार किया जा रहा है। इसके अलावा बिल्कुल शांत और स्वतंत्र तरीके से पूरी मतदान की प्रक्रिया संपन्न हो, उसके लिए पूरी तैयारी की जा रही है। लगातार प्रिवेंटिव एक्शंस लिए जा रहे हैं और साथ ही साथ 12 अंतर्राज्यीय और छः अंतर जिला चेक नाके भी जिले के अंदर एक्टिवेट किए गए हैं, जहां कंटिन्यूअसली चेकिंग चल रही है और कंटिन्यूअसली सभी थाना प्रभारियों को भी निर्देश दिया गया है कि अपने क्षेत्र में मुकम्मल तौर पर विधि व्यवस्था को चुनाव को ध्यान में रखते हुए कायम रखें।
बैठक के दौरान उपायुक्त और वरीय पुलिस अधीक्षक ने वहां मौजूद पदाधिकारियों और कर्मियों को चुनाव से जुड़ी कई जानकारियां दी। इस दौरान उन्होंने पदाधिकारियों को विधि व्यवस्था को लेकर भी कई निर्देश दिए। जमशेदपुर से राजेश लालदास की रिपोर्ट। बोकारो की जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त विजया जाधव के निर्देश पर आज समाहरणालय सभागार में एक बैठक हुई। इस बैठक में गिरिडीह लोकसभा क्षेत्र अंतर्गत आने वाले विधानसभा क्षेत्रों एवं बोकारो जिला अंतर्गत धनबाद लोकसभा क्षेत्र में आने वाले विधानसभा क्षेत्रों के सहायक निर्वाची पदाधिकारियों एवं विभिन्न कोषांगों के नोडल पदाधिकारियों को आईटी ऐप का प्रशिक्षण दिया गया। बतौर प्रशिक्षक जिला सूचना एवं विज्ञान पदाधिकारी धनंजय कुमार ने कहा कि लोकसभा चुनाव में कार्यों के निष्पादन में आईटी एप्लीकेशन की अहम भूमिका है।
धनबाद की जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त माधवी मिश्रा के निर्देशानुसार आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर स्वीप कोषांग द्वारा मतदाता जागरूकता रैली निकाली गई। जागरूकता रैली को वरीय पदाधिकारी स्वीप कोषांग सह नगर आयुक्त श्री रविराज शर्मा ने रवाना किया। ये जागरूकता रैली धनबाद के बस स्टैंड से शुरू होकर हीरापुर होते हुए रणधीर वर्मा चौक तक गई, जिसमें सैकड़ों की संख्या में सफाई कर्मी शामिल हुए और लोगों को मतदान के प्रति जागरूक किया। धनबाद में जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त माधवी मिश्रा ने आज Bharat coking coal limited, Tata steel, IIT, ISM सहित अन्य उपक्रमों के साथ बैठक की। उपायुक्त ने कहा कि यदि कोई कर्मचारी छह माह से अधिक समय से यहां कार्यरत है तो वो फॉर्म छह भरकर अपना नाम मतदाता सूची में शामिल कर सकते हैं। मतदाता सूची में वोटर हेल्पलाइन ऐप से सरलता से नाम जुड़ सकता है। बैठक के दौरान जिला निर्वाचन पदाधिकारी ने सभी उपक्रमों के प्रतिनिधियों से उनके क्षेत्र के मतदान केंद्रों में अश्योर्ड मिनिमम फैसिलिटी सुनिश्चित कराने के लिए सहयोग प्रदान करने का भी निर्देश दिया।
श्रमिक हैं, कोयला श्रमिक हैं और उनके ट्रेड यूनियंस के जो सेक्रेटरीज और ऑफिस बियरर्स हैं, उनसे भी हम लोगों ने यही अनुरोध किया है कि वो भी अपने अंतर्गत आने वाले जो कोयला श्रमिक हैं या किसी भी क्षेत्र से जुड़े हुए श्रमिक हैं, उनसे अपील करें कि वो भी मतदान के दिन बाहर निकलें और मतदान में अपनी सहभागिता सुनिश्चित करें।
पाकुड़ जिले में समाहरणालय में नोडल पदाधिकारियों को एनकोर पोर्टल का प्रशिक्षण दिया गया। इस दौरान उन्हें प्रत्याशियों के ऑनलाइन नामांकन, प्रचार के लिए वाहनों का पंजीयन सहित चुनाव संबंधी कई कार्यों के बारे में जानकारी दी गई। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि बहुत जल्द इंडी गठबंधन के उम्मीदवारों की घोषणा कर दी जाएगी। उन्होंने कहा कि राज्य में चौथे चरण में चुनाव होना है, लिहाजा उन लोगों के पास बहुत वक्त है। श्री ठाकुर ने कहा कि जल्दबाजी में ऐसा कोई निर्णय न हो जिससे कि उम्मीदवार को वापस लेने की नौबत पड़ जाए।
जिससे उम्मीदवार को वापस लेना पड़े, जैसे दुमका में उम्मीदवार को वापस लेना पड़ा भारतीय जनता पार्टी को, और ऐसे ऐसे उम्मीदवारों का चयन किया गया है जो फिर से एक बार उनको उम्मीदवार वापस लेने पड़ सकते हैं। जिस तरह से लोगों में मरमरिंग है भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं में, वो हमारे यहाँ नहीं हो, उस निमित्त हम लोग प्रयास कर रहे हैं कि सबकी सहमति के साथ, पूरे गठबंधन के साथियों के सहमति के बाद हम लोग निर्णय लें और उस निमित्त हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। आज हमारी सीईसी की बैठक है, उसमें जिन सीटों पर हमने मन बनाया हुआ है उन सीटों का फैसला हम लोग आज कर लेंगे।
बुलेट रानी राजलक्ष्मी मांडा आज जमशेदपुर पहुंची, जहां भाजयुमो के कार्यकर्ताओं ने उनका स्वागत किया। दरअसल राजलक्ष्मी मांडा मदुरई से नई दिल्ली तक इक्कीस हजार किलोमीटर के सफर पर निकली हैं और इस क्रम में आज वे जमशेदपुर पहुंची।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को तीसरी बार देश का प्रधानमंत्री बनाने के संकल्प को लेकर बुलेट से मदुरई से नई दिल्ली के लिए निकली राजलक्ष्मी मांडा आज जमशेदपुर पहुँची। जमशेदपुर पहुँचने पर इनका स्वागत हुआ। मौके पर उन्होंने कहा कि वे पंद्रह राज्यों में जाकर लोगों से नरेंद्र मोदी को फिर से प्रधानमंत्री बनाने की अपील कर रही हैं।
विश्व में हमारा देश विश्व गुरु बनेगा और इसके लिए मैं इस मुद्दे को लेकर जा रही हूँ और पूरा देशवासियों से मेरे बुलेट भ्रमण के दौरान इक्कीस हजार किलोमीटर मेरे जर्नी में निवेदन कर रही हूँ कि भारत को मजबूत बनाइए, तीसरी बार मोदी जी को।
उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता पूरे देश में बढ़ी है। 12 फरवरी को मदुरई से निकली राजलक्ष्मी आंध्र प्रदेश और उड़ीसा समेत कई राज्यों से होते हुए झारखंड पहुँची। उन्होंने कहा कि इस बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता और बढ़ी है।
चालीस गुना बड़ी है, जैसे आंध्रा जैसे जगह पे हम गुजर के आए हैं, उड़ीसा जैसे जगह पे हम आए हैं, वहाँ से लोगों का इतना पॉजिटिविटी है, खुद ही फोटो देखते हुए लोग अपने आप आके हमसे फोटो लेना, बात करना, ये सब चल रहा है। तो हमको इस बार लग रहा है कि 400 पार करना बहुत आसान है और इस बार हम 400 पार करेंगे मोदी जी का नेतृत्व में तीसरी बार सरकार बनेगी।
राजलक्ष्मी 12000 किलोमीटर का सफ़र तय कर चुकी हैं और अब वे बिहार समेत अन्य राज्यों से होते हुए नई दिल्ली पहुंचेंगी। खूंटी लोकसभा क्षेत्र में पड़ने वाले सिमडेगा ज़िले में लोकसभा चुनाव की तैयारी तेज हो गई है। यहाँ 13 मई को वोट डाले जाएँगे। सिमडेगा जिला खूंटी लोकसभा क्षेत्र का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है।
सिंहभूम, लोहरदगा और पलामू के साथ खूंटी लोकसभा क्षेत्र के लिए चौथे चरण में चुनाव होगा। खूंटी लोकसभा क्षेत्र के लिए अधिसूचना 18 अप्रैल को जारी होगी और इसके साथ ही नामांकन की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाएगी। इस सीट के लिए नामांकन दाखिल करने की अंतिम तारीख 25 अप्रैल निर्धारित की गई है। इस लोकसभा क्षेत्र के सिमडेगा जिले की बात करें तो यहाँ मतदाताओं की संख्या चार लाख बावन हजार एक सौ चौसठ है। इनमें दो लाख बत्तीस हजार सत्तासी महिला मतदाता हैं, जबकि दो लाख बीस हजार छिहत्तर पुरुष मतदाता हैं। इस बार 18 से 19 वर्ष के दस हजार तीन सौ तिहत्तर नए मतदाता जुड़े हैं। जिले में 660 मतदान केंद्र बनाए गए हैं। जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त अजय कुमार सिंह की माने तो सिमडेगा जिले में मतदान केंद्र पर पर्याप्त सुविधाएँ बहाल कर दी गई है।
अधिक से अधिक संख्या में उनको मतदान के दिन अच्छी फैसिलिटीज दे करके हम उनको ला पाए, ये हम अपनी दीदियों के माध्यम से इसके लिए भी सतत रूप से प्रयास करते
सिमडेगा के उपायुक्त ने मतदाताओं से लोकतंत्र के इस महापर्व में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने की अपील की है। उन्होंने कहा कि मतदाताओं को जागरूक करने के लिए भी लगातार प्रयास किया जा रहा है।
हैं। की चुनाव में भागीदारी बढ़ाने के लिए हम लोगों ने जो मतदाता सूची है उसका प्यूरिफिकेशन करने का काम बड़ी मेहनत से इस जिले में किया है, जिसमें हम लोगों ने जो मृत और जो परमानेंटली शिफ्टेड मतदाता है उसकी संख्या लगभग बाईस हजार से भी अधिक है, जिसको हम लोगों ने मतदाता सूची में ऐसे नामों को विलोपित कर दिया है।
चुनाव को लेकर सुरक्षा दृष्टिकोण से भी कई कदम उठाए जा रहे हैं। जिले के पुलिस अधीक्षक सौरभ कुमार के अनुसार चुनाव के मद्देनजर छह इंटर स्टेट चेकनाकाओं को क्रियाशील कर दिया गया है। चुनाव के दौरान जिला बल के साथ साथ जैप और सेट के भी जवानों को तैनात किया जा रहा है। इसके अलावा सीसीटीवी कैमरे और ड्रोन के माध्यम से भी सुरक्षा निगरानी होगी।
लोकसभा चुनाव के लिए फ्री फेयर हो, इसके लिए पुलिस विभाग कृत संकल्पित है। हम लोग बूथों की क्रिटिकलिटी के आधार पर वहां पे सीएपीएफ, जैप या डीएपी इसकी डिप्लॉयमेंट करेंगे। इसके अतिरिक्त जिले में जितने अपराधी तत्व हैं या फिर वैसे लोग जो कि अवैध व्यापार कर रहे हैं, चाहे वो अवैध शराब का व्यापार हो या अन्य कोई भी व्यापार हो, उन सभी पे हम लोग लगातार 107, 110 सीसीए इत्यादि की कार्रवाई भी हम लोग कर रहे हैं।
पूरे खूंटी लोकसभा क्षेत्र की बात करें तो वर्ष 2019 के आम चुनाव में यहाँ उनहत्तर दशमलव दो पांच फीसदी वोट पड़े थे। इस बार वोट प्रतिशत का आंकड़ा 80 तक पहुंचाने के लिए कई स्तर पर प्रयास किए जा रहे हैं, जिसमें सिमडेगा जिले भी अपनी भूमिका निभाने को तैयार है। यह जिला रामरेखा धाम, धनगद्दी, केलाघाट, केंदुआ धाम, वन दुर्गा, बीड़ूगर, राजडेरा और भंबर पहाड़ जैसे प्राकृतिक खूबसूरती के लिए विख्यात है। सिमडेगा से मनोज कुमार सिन्हा मनु के साथ मैं दिवाकर कुमार।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से आज पश्चिम बंगाल के कृष्णा नगर लोकसभा सीट से भाजपा प्रत्याशी अमृता रॉय ने फोन पर बातचीत की। प्रधानमंत्री ने उन्हें बधाई देते हुए कहा कि भ्रष्टाचारियों को जो पैसा ईडी ने जब्त किया है उसे आम जनता को वापस लौटाने के लिए काम किए जा रहे हैं।
कहते हैं। आपने देखा होगा इन दिनों लड़ाई दो खेमों में बट गई है।
एकदम।
एक हमारा खेमा है जो इस देश से भ्रष्टाचार को मिटाने के लिए कदम उठा रहा है और दूसरा हमारे सामने वाला खेमा है वो भ्रष्टाचारियों को बचाने के लिए इकट्ठे होना, एक दूसरे को बचाने के लिए लड़ाई लड़ना, आरोप करना, और जिन्होंने पहले खुद ने आरोप किए थे वो भी उनको बचाने में लग गए हैं।
लोकसभा चुनाव में जनमत पार्टी ने राज्य में चुनाव लड़ने की घोषणा की है। रांची प्रेस क्लब सभागार में पार्टी के वरिष्ठ नेता सुरेश सिंह बेसरा ने बताया कि लोकतंत्र की रक्षा के लिए उनकी पार्टी की ओर से चुनाव लड़ा जाएगा। उन्होंने बताया कि झारखंड के 14 लोकसभा सीटों पर पार्टी उम्मीदवार उतारेगी।
का चुनाव या भर्ती योजना या विद्यार्थियों का करियर बर्बाद कर रहा है, इन तमाम लोगों को छोड़ते हुए तीसरा विकल्प मतलब फेयर पॉलिटिक्स करेंगे, मैंने फ्रेश लीडरशिप देंगे और चौदह को लोकसभा में चुनाव लड़ने के बाद साथ साथ हम लोग जो है ना बंगाल का झारखंड क्षेत्र से भी कैंडिडेट देंगे, उड़ीसा भी देंगे और बिहार का तो हमारा उम्मीदवार ही है।
हजारीबाग पुलिस ने उग्रवादी संगठन जेजेएमपी के पूर्व सब जोनल कमांडर राजेश गंजू सहित पाँच अपराधियों को हथियार और कारतूस के साथ गिरफ्तार किया है। जिले के पुलिस अधीक्षक अरविंद कुमार सिंह ने बताया कि उग्रवादी संगठन टीपीसी के धर्मवीर के नाम से इनके द्वारा क्षेत्र में लेवी की मांग की जा रही थी। उन्होंने बताया कि राजेश पर चतरा, हजारीबाग और रामगढ़ के विभिन्न थानों में तेरह से अधिक मामले दर्ज हैं। उन्होंने बताया कि जेजेएमपी छोड़कर वो एक अन्य आपराधिक गिरोह तैयार कर क्षेत्र में सक्रिय था और अपने गुर्गे की मदद से लेवी की मांग कर रहा था।
एक लाल कंस्ट्रक्शन कंपनी लगी हुई थी जिसका जेसीबी ट्रैक्टर वगैरह उस रोड के कार्य के लिए रखे हुए थे। उसमें रात में कुछ लोग आए और उसमें आग लगाने की कोशिश कर रहे थे लेवी के लेवी लेने डिमांड करने की वजह से। तो आग लगाने में सफलता उन लोगों को नहीं मिली। उन्होंने कुछ पोस्टर भी वहां पर चिपकाया और एक फायरिंग करके ये लोग वहां से भाग गए।
और अब देखते हैं फटाफट अंदाज में जिलों की खबरें। राज्यसभा चुनाव 2016 में हुए हॉर्स ट्रेडिंग मामले में एसीबी के विशेष न्यायाधीश प्रकाश झा की अदालत ने गृह विभाग के अपर सचिव अविनाश चंद्र ठाकुर को 6 अप्रैल को उपस्थित होकर पक्ष रखने की तिथि निर्धारित की है। मामले के अनुसंधानकर्ता ने जनवरी 2024 में क्लोजर रिपोर्ट तैयार करते हुए इस केस को बंद करने का आग्रह कोर्ट से किया था। इसके बाद अदालत ने शिकायतकर्ता को नोटिस जारी किया था और अपना पक्ष रखने को कहा है। अज्ञात व्यक्तियों के द्वारा उपायुक्त पलामू के नाम से फर्जी अकाउंट बनाया गया है। सभी जिलेवासियों से अपील किया गया है कि इस तरह से किसी भी फर्जी अकाउंट से कोई भी मैसेज आने पर किसी तरह की प्रतिक्रिया न दें, साथ ही फर्जी अकाउंट को ब्लॉक करें। जिला प्रशासन के द्वारा इस संबंध में आवश्यक कार्रवाई की जा रही है। भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी की ओर से यूरेनियम कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया की सीएसआर कार्यक्रम के तहत 30 मार्च से 1 अप्रैल तक बागबेड़ा राम मनोहर नेत्रालय में निःशुल्क नेत्र जांच शिविर का आयोजन किया जाएगा, जिसके बाद मरीजों को मुफ्त में दवा और चश्मा भी दिया जाएगा। लोकसभा चुनाव को लेकर पुलिस अधीक्षक दीपक कुमार शर्मा ने तीसरी प्रखंड में आने वाले नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में बूथों और इंटर स्टेट चेक पोस्ट का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने डीएसपी सहित थाना प्रभारियों को कई दिशा निर्देश दिए। पुलिस अधीक्षक ने थाना प्रभारी और पुलिस उपाधीक्षक को मतदान केंद्रों में सुरक्षा के साथ साथ अन्य सुविधाएँ मुहैया कराने का निर्देश दिया है। पलामू जिले के कल्याणपुर थाना क्षेत्र में मनोज चौधरी नाम के एक युवक की गोली मारकर हत्या कर दी गई। लोग गोली लगने के बाद इलाज के लिए एमआरएमसीएच ले गए, लेकिन डॉक्टर ने जांच के बाद उसे मृत घोषित कर दिया। जांच में पुलिस जुट गई है। दुमका स्थित स्वास्थ्य विभाग के कार्यालय में कंप्यूटर समेत कई सामानों की चोरी हो गई है। चिकित्सा पदाधिकारी ने दुमका टाउन थाना में अज्ञात चोरों के खिलाफ लिखित शिकायत दर्ज कराई है।
धनबाद के पुटकी थाना क्षेत्र के चीरोडी स्थित माचिस और प्लास्टिक गोदाम में भीषण आग लग गई है। इस आग लगी में लाखों के नुकसान का अनुमान लगाया जा रहा है। आग पर काबू पाने के लिए फायर ब्रिगेड की छह वाहन और बीसीसीएल के दो फायर ब्रिगेड के वाहन घटनास्थल पर पहुंचकर आग पर काबू पा लिया है। सूचना मिलते ही पुटकी पुलिस घटनास्थल पर पहुँच गई। गुमला ज़िले में एनएच 23 रांची गुमला मुख्य मार्ग पर मंगलवार की रात को सड़क दुर्घटना में एक व्यक्ति की मौत हो गई। मृतक की पहचान दुम्बो काशी टोली गाँव निवासी 55 वर्षीय सिमोन बाड़ा के रूप में की गई है। घटना के बाद स्थानीय लोगों द्वारा नेशनल हाईवे को जाम कर दिया गया। सूचना मिलते ही घटनास्थल पर पुलिस ने पहुंचकर जाम हटाया। राजधानी रांची के बरियातू थाना क्षेत्र के टैगोर हिल रोड में रहने वाले एक व्यक्ति ज्योति प्रकाश, जो झारखंड खनिज निगम में बड़ा बाबू के पद पर कार्यरत थे, उन्होंने अपने ही फ्लैट के कमरे में आत्महत्या कर ली है। मामले की जानकारी मिलते ही बरियातू पुलिस मौके पर पहुँची और आवश्यक जाँच प्रक्रिया पूरी करने के बाद शव को पोस्टमार्टम के लिए रिम्स भेज दिया। बरियातू थाना प्रभारी सुरेश मंडल ने बताया कि घरेलू विवाद और डिप्रेशन आत्महत्या की वजह बताई गई है। कमरे की तलाशी के दौरान कोई सुसाइडल नोट नहीं मिला है। पुलिस मामले की जाँच कर रही है। जमशेदपुर हमेशा से झारखंड में सैलानियों के लिए पसंदीदा जगह रहा है। यहाँ का जुबली पार्क पर्यटकों को खूब आकर्षित करता है। अब प्रबंधन ने यहाँ एक वेब पुल भी बनाया है, जो इन दिनों आकर्षण का खासा केंद्र बन रहा है।
जमशेदपुर का जुबली पार्क पर्यटकों को हमेशा आकर्षित करता रहा है। अब यहाँ वेब पुल का मजा भी पर्यटक उठा सकते हैं, जो इन दिनों खासा आकर्षण का केंद्र बन रहा है। स्थानीय लोगों का कहना है कि अब जमशेदपुर में ही उन्हें पुरी और मुंबई के समुद्री तट का मजा इस वेब पुल में मिल रहा है।
जो पुरी जा रहे थे और समुद्र का मजा लेते सेम वेव आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा और आप सेम मजा यहाँ पे ले सकते हैं और आपके घर के नजदीक भी है।
गर्मी की शुरुआत और स्कूलों में चल रही छुट्टियों की वजह से यहाँ इन दिनों बच्चों की भी भीड़ खूब दिख रही है। परिवार के साथ यहाँ पहुँची मोनिका सिंह और रॉकी जैसे कई लोगों ने कहा कि अब उन्हें समुद्र के लहरों का आनंद लेने के लिए बाहर जाने की जरूरत नहीं है।
मुझे बहुत मजा आ रहा है। जो समुद्र में जाकर के जो लहरों का मजा हम लोग लेते हैं, ये जमशेदपुर के खुले वाटर पार्क के वेव पूल में आप लोग सब आए और इसका मजा लें।
बहुत अच्छा है, वेव पूल अच्छा है, बस यही है। समंदर का मजा यहाँ मिल रहा है, बॉम्बे वाला।
यहाँ बना वेब पुल काफी बड़ा है और इसमें एक साथ करीब डेढ़ हजार लोग मस्ती कर सकते हैं। वाटर पार्क के इंचार्ज अमित कुमार ने कहा कि यहाँ वेब पुल जुड़ जाने से लोगों को अब और बेहतरीन सुविधाएँ मिल रही हैं।
उठाना चाहिए। अभी कम से कम कैपेसिटी आपका कम से कम अभी अगर एक साथ हज़ार बारह सौ लोग भी आ जाए तो इसमें जाके अभी चार तीन पूल है हम लोग का टोटल, बड़ा लोग के लिए, एक छोटा बच्चा लोग के लिए।
लौहनगरी जमशेदपुर में घूमने के लिए लोग झारखंड से ही नहीं बल्कि पड़ोसी राज्य पश्चिम बंगाल और ओडिशा से भी खूब पर्यटक पहुँचते हैं। इस तरह की सुविधाओं का विस्तार होने से निश्चित तौर पर पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा।
जमशेदपुर से राजेश कुमार लाल दास की रिपोर्ट।
धनबाद स्थित आईआईटी आईएसएम की टीम ने आज जामताड़ा जिले के फतेहपुर प्रखंड अंतर्गत खिजोरिया गाँव का दौरा किया। इस दौरान 35 किसानों और कृषि मित्रों के बीच एक कार्यशाला का आयोजन कर उन्हें वैज्ञानिक विधि से कृषि तकनीक की जानकारी दी गई। आईएसएम की सहायक प्रोफेसर रश्मि सिंह ने कार्यशाला को संबोधित करते हुए कहा कि गाँव की मिट्टी की उर्वरता कमोबेश अच्छी है, लेकिन गाँव में सिंचाई की सुविधा की कमी है, इसलिए किसानों को जल प्रबंधन पर ध्यान देने की आवश्यकता है। राज्य में धीरे धीरे पारा चढ़ने लगा है। दिन में अभी से ही गर्मी ने लोगों को परेशान करना शुरू कर दिया है। आने वाले दो दिनों में तापमान में और बढ़ोतरी की संभावना व्यक्त की गई है। मौसम विज्ञान केंद्र रांची ने कहा है कि 30 और 31 मार्च को एक बार फिर राज्य के मौसम का मिजाज बदलेगा। इस दौरान बारिश की संभावना है। और अब एक नजर डालते हैं प्रमुख शहरों के आज के तापमान पर। राजधानी रांची का अधिकतम तापमान चौंतीस दशमलव सात और न्यूनतम 18 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। जमशेदपुर का अधिकतम तापमान 38.6 और न्यूनतम 21 तथा डाल्टनगंज का अधिकतम तापमान 38.8 और न्यूनतम तापमान 18.3 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। जल है तो कल है, बावजूद इसके बाद जल बेवजह बर्बाद किया जाता है। जल संकट का समाधान जल के संरक्षण से ही है। जल के बिना सुनहरे कल की कल्पना नहीं की जा सकती। जीवन के सभी कार्यों का निष्पादन करने के लिए जल की आवश्यकता होती है। आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में।
भारत एक बड़ी आबादी वाला राष्ट्र है। यहाँ विश्व की करीब 18 प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है, जबकि क्षेत्रफल विश्व की कुल भूमि का करीब पौने तीन प्रतिशत ही है। इतनी कम भूमि पर इतनी अधिक आबादी के लिए विश्व के कुल जल संसाधन का मात्र चार प्रतिशत ही उपलब्ध है। इतनी बड़ी आबादी की पानी और अन्य जरूरतें पूरी करने में देश के संसाधन हांफने लगे हैं। भारत जहाँ जल संकट के मुहाने पर आ खड़ा हुआ है तो वहीं प्रदूषण की मार से भी त्राहिमाम कर रहा है। यूनेस्को की रिपोर्ट के मुताबिक भारत में पिछले दो दशकों से वर्षा में गिरावट दर्ज की जा रही है। इसीलिए खेती किसानी के लिए भूमिगत जल का इस्तेमाल करना पड़ता है। इससे भूजल दोहन लगातार बढ़ रहा है। संयुक्त राष्ट्र की एक नई रिपोर्ट के मुताबिक भारत में सिंधु गंगा के मैदान के कुछ क्षेत्र पहले ही भूजल की कमी के खतरनाक बिंदु को पार कर चुके हैं। संयुक्त राष्ट्र की संस्था यूनेस्को की रिपोर्ट के अनुसार 2025 तक भारत में जल संकट बहुत बढ़ जाएगा। आशंका जताई गई है कि अत्यधिक भूजल दोहन और अल्प जल संरक्षण और ग्लेशियर के पिघलने के कारण गंगा, ब्रह्मपुत्र और सिंधु जैसी हिमालयी नदियों का प्रवाह कम हो जाएगा। पूरे उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में साल 2025 तक कम भूजल उपलब्धता का गंभीर संकट होने का अनुमान है।
आज के दिन की ऐतिहासिक और महत्वपूर्ण घटनाओं पर एक नजर।
27 मार्च साल 1961 से विश्व रंगमंच दिवस मनाने की शुरुआत हुई। इसकी शुरुआत अंतर्राष्ट्रीय रंगमंच संस्थान द्वारा की गई। रंगमंच से संबंधित अनेक संस्थाओं और समूहों द्वारा इस दिन को विशेष दिवस के रूप में आयोजित किया जाता है। मनोरंजन के दृष्टिकोण से विश्व रंगमंच दिवस अपना खास स्थान रखता है। इस दिवस का एक महत्वपूर्ण आयोजन अंतर्राष्ट्रीय रंगमंच संदेश है, जो विश्व के किसी जाने माने रंगकर्मी द्वारा रंगमंच और शांति की संस्कृति विषय पर उसके विचारों को व्यक्त करता है। साल उन्नीस सौ बासठ में पहला अंतर्राष्ट्रीय रंगमंच संदेश फ्रांस के जीन काक्टे ने दिया था। साल 2002 में यह संदेश भारत के प्रसिद्ध रंगकर्मी गिरीश कर्नाड द्वारा दिया गया।
मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने कहा, चुनाव से जुड़े सही जानकारी के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इस्तेमाल की तैयारी, मिलेगी सटीक जानकारी। राज्य में लोकसभा चुनाव को लेकर ईडी गठबंधन कभी भी कर सकता है अपने प्रत्याशियों का ऐलान। कांग्रेस नेता दिल्ली हुआ रवाना, झारखंड मुक्ति मोर्चा में भी प्रत्याशियों के नामों पर मंथन। हजारीबाग पुलिस को अपराधियों के खिलाफ बड़ी सफलता, जेजेएमपी का पूर्व सब जोनल कमांडर समेत पाँच अपराधी हथियार के साथ गिरफ्तार। और राज्य में धीरे धीरे बढ़ने लगा पारा, दिन में अभी से ही परेशान करने लगी गर्मी। 30 और 31 मार्च को एक बार फिर बदलेगा मौसम का मिजाज, बारिश की संभावना।